आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल उदेपुरी ब्लॉग पे अगर आपने हमारे उदेपुरी ब्लॉग सस्क्राइब ने किया है तूपर बने वे बेल के वटन को दबा ले और हमारा ब्लॉग सस्क्राइब कर ले हमारा ब्लॉग बिलकुल निसुल है और अधीक से अधीक हमारे वीडियो को सेयर करें तो आज हम आपको लिये चलते हैं गांधी उद्यान गांधी उद्यान मेयद्नि नगर बेलवा टिकर चौक से स्टेशन के और जाने वाले मार्क प्रिस्तित यह उद्यान काफी बिवस्थी ढंग से बनावा है और अभी इसको शुरू किया गया है मैदान के चारो और फेपर ब्लॉक लगए हैं जिस पर आप सभी यहां पर परकिर्मा करते वे अपने स्वक्ष वातावर्ण में घूमने का एहसास करेंगे यह देखिए काफी लोग यहां पर घूमने कुवाय में है मैदान ये जो है काफी घनी अबादी के बीच है चार और से बच्चे बुढ़े सारे लोग आते हैं और यहां पर घूमने के लिए वो और साथी एक्सरसाइज के भी वेवस्था है खेलने के लिए बच्चों के ईह तिरंगा काफी उचा तिरंगा डाल टेंगल के सब से उचा तिरंगा यह अस्थानि स्टेशन पर फरता है ये aan स्टेशन से काफी न जज्डी दिखे वहाँ पर railway कॉजनी के काफी लोग रहते हैं वहाँ से भी लोग आते हैं और बेलवाटी कर अपने आप में बहुत घना इलाका है यहाँ के सारी लोग इस मैदान में आ रहे हैं ऐसे तो सहर के हर छेत्रों से लोग यहाँ पर आ रहे हैं और घुमते में अपने कुछ यहाँ पर मित्रोक मंदली के साथ गब सब करते हुए समय बैतित कर रहे हैं काफी अच्छा बनावा पार्क है आप देखिए पीछे को और एक बिल्डिंग है ये इधर में हरे बड़े पेड़ है बिल्डिंग देखने से आपको अंदाजा होग या होगा कि सहर के बीचो बीच इस्तितिय पार्क है हमारा और सहर के बीचो बीच हमें ऐसी सुन्दर जगा मिली है जहां हम अपने घूमने का अनंद के साथ स्वक्ष वातावर्न में रहें कुछ योगा भी कर सकते हैं यहां पर ओपें जीम की भी वेवस्था है यूँ तो डायटेंगा में तीन चार ओपें जीम खुल चिलके हैं लेकिन यहां पर उसके बाद भी काफी अच्छी भीड है छोटे बच्चे भी ओपें जीम में आकर कि यहां पर जीम कर रहे हैं यहां पर देखिए यह लाइट की भी अच्छी वेवस्था रखी गई है यही ओपें जीम यहां का है इसके लावा ओपें जीम हमारा सबसे पहले कोहल पूल के किनारे बना था वहां भी आज भी काफी लोग जाते हैं सुबह के समय काफी अच्छी भीड़ भाड़ रहती हैं वहां पर यह देखिए छोटी बच्ची जीम करने का प्रयास करते वे मोबाइल के स्यूग में सभी अपने अपने स्वास्थ के परति जागरुख हो गए हैं हर कोई अपने को स्वास्थ रखने के लिए योगा एक्सरसाइज कर रहा है बहुत अच्छी पहल इसमें हमारे देश के पानी परधान मंत्री जी का भी काफी योगदान है उन्होंने भी योगा का काफी परचार परशार किया है जिसके कारण लोग स्वास्थ लाप के और काफी आकरसित हुए है छोटे बच्चे भी देख रहे हैं आप यहां उपेंजीम में कर रहे हैं इधर देखे कितना अच्छा वातावर्न भी यहां पर है मनोरम वातावर्न काफी सुहानी साम है यह बच्चे खेलते वे इधर में काफी बच्चे खेल रहे हैं काफी अच्छा सुखद्धन हो आप भी एक बार डालटे का जाए तो जरूर इस मैदान में आईए बच्चों के संग उनका भी मन लेगा और आप भी यहां घूमेंगे तो आपको भी अच्छा लेगा यह भी कई किसम के छोटे च्छटे बच्चों के खेलने के लिए अलग अलग जूले फिसलियां काफी कुछ यहां पर अफलब्ध हैं इधर में यह चोटे बच्चे उपर चड़के फिसलने के त्यारी करते वे अब देखिए इन बच्चों का कुछ निया कारनामा कुछ मस्ती इनके साथ कुछ झीड़ हैं कुछ यह कुछ झाल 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 कि यह पार्क से निकलने का गेट है में गेट सामने में काफी बड़ी इमारत बनेगी